हेलो एबरीबन स्वागत आपका मेरे इस यूटूब चैनल पर तो फ्रेंट्स आज मैं आज से शेयर करने वाली हूँ स्लीव कटिंग जो 3-4 स्लीव कटिंग होती है वो शेयर करूंगी और जो बिगनर्स होते हैं उसे कुछ गलतियां भी होती हैं जैसे कि जो फ्रेंट का स्ल करना होता है वो बैक में जॉइंट कर देते हैं तो यह भी काफी कमेंट आ रहे थे मुझे और बहुत ही आसान तरीके से मैं बताऊंगी आज का जो यह स्लीव का वीडियो है तो फ्रेंट्स वीडियो को लाज तक देखना तो चले शुरू करते हैं तो फ्रेंट्स यह मेरा है जिसमें मुझे 18 इंच तक का जो स्लीव का लेंथ है वो बन जाएगा और यहाफ मीटर का फैब्रीक है एक बात मैं बता दूं जो कि आपको भी नॉलिज होनी चाहिए इस बात की तो यह मैंने हाफ मीटर कपड़ा लिया था जो चिकन का कपड़ा होता है वो लिया था और तरीके से देखि मैंने फोल्ड किया हुआ है यह नीचे इस तरीके से काट डिजाइन है तो मुझे फोल्ड करने की भी जरूरत नहीं है यह स्लीव के बाटम में आजाएगा तो यह इस तरीके से है और यह मैं सीधा तो अंदर करूंगी और उल्टा जो रहेगा वो बाहर र मैंने इस तरीके से फॉर फोल्ड लेएर में जहा है धिशा के रख दिया है खुले हूए चारो साइड है और यहां से फोल्ड अपर से भी फ हो जलेगा कपड़ा कपड़ इहां से जहें पूरा फोल्ड होना होनी चाहिए तो इसमें आपकी कोई भी साइज का जो सिलीव है वो अराम से निकल जाता है तो सबसे पहले तो लैंथ तो है इसमें पूरी है मेरी जैसे कि यह आप देख रहे होंगे साड़े 18 है तो आदा इंच तो उपr चला जाएगा सिलाई के मारजन के लिए और तो यह हमारी 18 इंच रहे जाएगी सिलीव तो सबसे पहले जो हमें निशान लगाना है साड़े तीन पे एक निशान लगाऊंगी और ये भी साड़े तीन जो है हर साइज में ले सकते हैं इतना ही और इसको सीधा कर लूँगी बिल्कुल इस तरीके से सीधा कर लिया है तो अब इसकी ये चीज कितनी रखनी है मैं अपन किया था अगर आपको इसकी वीडियो देखने हैं तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगी वहां से आप क्लिक करके देख सकते हैं कि छोटे नेक को बड़ा कैसे करें तो ये वाला निशान लगाने के लिए मैं अपनी सिलीव का जो आर्मोले उसको न मैं यहाँ पे भी ऐसी तरीके से ले लूँगी पोर्णे 10 पे यहाँ निशान लगा लोँगी यह याक नौँजो इस तरीके से और यह एक इंच सिलाई का तो फ्रेंट्स बॉटम जो है हमारा 11 इंच है तो उसका हम 2.5 पे निशान लगांगे और यहाँ पे डिपांच पे देंगे मार्जन का सबसे पहले यह वाला जो निशान है और इसको हम मिला लेंगे जो कटिंग होगी हमारे इसी निशान के होगी अब यहां पर जो है हम अपनी जो शेप देंगे सिलीव का इस तरीके से तो फ्रेंट्स वैसे इस जो यह शिलीव का जो शेप रहता है इस पर भी मैंने वीडियो बनाई हुई है कई जो बिगनर्स रहते हैं उनसे नहीं लगती है तो उसके लिंक दे दूंगी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्से वहां से आप देख सकते हैं क्लिक करके और यह हम हमारा फ्रेंट का निशान इस पर अभी कैंची चलाएंगे हम चले कटिंग कर लेते हैं इसकी यहां पर सेंटर में कट देजिए इस तरीके से यह वाली यहां से भी कटिंग कर लेंगे हम तो यह हमारी सिलीव कट चुकी है अब क्या करेंगे हम इसकी दो लेयर को पकड़ेंगे और इस तरीके से कर लेंगे सिलीव को तो आप जब भी यह फ्रंट काटें तो ध्यान रहे कि सीधा सीधा आपका अंदर होना चाहिए उसी के बाद आपको यह फ्रंट काटना है और यह जो फ्रंट का ज्यादा कटा हो ओता है जो कुर्टी का फ्रंट साइड होता है वहीं पे यह ची जाती है तो चलिए अब जो जादा कर गड़बड होती है बिगनर से वो क्या होती है कि ये वाला जो हमने जादा काटा है ये बैक में वो लोग कर देते हैं मतलब स्लीव की अदला बदली हो जाती है तो आपको क्या करना है सबसे पहले जो है हम यहाँ पे सिलाई करेंगे इस तरीके से सिलीव को करके दोनों सिलीव को इस तरीके से कर लेंगे और ये सीधा वाला है तो सीधा अंदर चला जाएगा और ये साइड की हम सिलाई लगा लेंगे सीधा वाला अंदर रहे याद रखेगा और यहाँ पे जो हम सिलाई लगा लेंगे और फ्रेंड्स कई बार क्या होता ह कि प्लेन कपड़ा होता है तो पता नहीं लगता कि सीधा और उल्टे का तो जैसे अभी मुझे तो पता लग रहा है पर कई लोगों को पता नहीं लगता तो आप क्या करें उल्टी साइड पे इस तरीके से चौक से क्रॉस कर दें दोनों सिलीव में तो आपको पता रहेगा कि कि यह उल्टा साइड है हमारा तो चलिए इसकी साइड की सिलाई कर देते हैं फिर मैं आपको आगे बताते हूँ तो फ्रेंट्स दोनों सिलीव को जो है मैंने साइड में स्टीच कर लिया है अब आपको क्या करना है सिलीव को इस तरीके से करके देखना है सिलीव को इस तरीके से रखना है जो बॉटम है हमारा इस साइड चला गया है एक बॉटम इस साइड और एक बॉटम इस साइड तो आपको यह देखना है कि यह जो कठमने लगाया था दोनों इस तरीके से आमने सामने होने चाहिए मतलब जो जादा काटा बोड़ती होना है। धार मैं आपको बता देती हो। तो फ्रेंट्स कुर्थी को मैंने उल्टा रखा है और ये सामने का नेक मेरी तरफ पड़ा है मतलब कि उपड़ा हुआ है। अब आप से गलती होती होगी कि आप स्लीव को नहीं देखते होंगे और आप ऐसे ही जोड़ देते होंगे तो आपको इस तरीके से देखना है स्लीव को यह आमने सामने इस तरीके से रखा है तो यह वाला स्लीव इस तरफ चला जाएगा और यह वाला स्लीव इस तरफ चला जाएगा तो आप यह तो पहले इसको इसको लगाने के जरुद नहीं है, आप पहले इसको जॉइंट करेंगे, तो ये वाला जो स्लीव होगा, इसी साइट का होगा, तो इस तरीके से करना है आपको, तो इस वाले स्लीव को तो मैं हटा देती हूँ, और आपको ये वाला स्लीव में जॉइंट करके दिखाती हूँ तो ये गले के साइड से मैंने स्लीव को अंदर लगा लिया है और ये इस तरीके से जो हमारी सेंटर की सिलाई है ये मिला के रखा बस एक बात का आपको ध्यान रखना है कि खीचना नहीं है किसी भी कपड़े को नॉर्मल लेके चलना है डीला डीला तो फ्रेंड्स सिलीव मैंने एक जॉइंड कर लिया और पूरी पर्फेक्ट जो है गोलाई में सिलीव चड़ गई है मतलब कई जो प्राब्लम ये भी रहती है कि सिलीव कभी छोटी या बड़ी हो जाती है और आर्मल राउंड में फिक्स नहीं आती है पर जिस तरीके से मैंने कटिंग की है आर्मल को नाप के मैंने सिलीव को काटा है अगर आप भी ऐसा ही करेंगे तो आपकी सिलीव बिल्कुल पर्फेक्ट चड़ेगी तो एक तो सिलीव मैंने इसमें लगा ली है दूसरी भी इसी तरीके से लगानी है चले लगा लेते हैं तो फ्रेंड्स दोनों जो वीडियो आई होप की आपको पसंद आई हो अगर ठोड़ी सी भी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक का बटन जरूर दबाएं और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है मेरी चैनल को तो प्लीज सब्सक्राइब करें थैंक्यू पर वाचिंग